नमस्कार न्यूस 29 इंडिया में आपका स्वाकत है मैं हूँ साक्षी आई अज़र डालते हैं अभी की ताज़क अपरोपर थाना प्रभारी आरेनस भदोरिया ने शेत के रहवासियों के साथ की बैठक वार का पुरी शेत में लगातार हो रही घटना को लेकर ली बैठक बड़ी संग्या में महिलाएं और बच्चिया हुई शामित अगामी तरबात को देखते हुए खाद विभाग ने कसी कमर विभाग ने अपने मुखबीर किये सक्रिये मुखबीर की सूचना के बाद पकड़ा एक हजार किलो मावा कॉंग्रेस को बड़ा जटका देते हुए जैन से सांसर रहे प्रेमचंद गुड्डू और उनके बेटे ने ग्रहन की भाजपा की सदर सिता भाजपा में शामिल हुए अजीद बोरासी ने कहा कॉंग्रेस सिर्फ राजा महराजाओं की पार्टी है द्वारकापूरी शेत्र में लगातार हो रही बच्चियों के साथ हत्या और छेरचार की घटनाओं को लेकर थाना प्रभारी आरेनस भदोरिया ने शेत्र के रहवासियों की बैठक ली जिसमें बड़ी संक्या में महिलाएं और बच्चियां शामिल होई थाना प्रभारी भदोरिया ने सभी महिलाओं और बच्चियों को अपना मुबाइल नंबर दिया इसके साथ ही धानब रभारी ने शेतर में हो रही अवेद गती वीडियों को लेकर शिकायट करने के लिए भी कहा है और उने कहा कि किसी भी इसे भी डरने की जरूरत नहीं है शिकायट करना का नाम गुप्त रखा जाएगा इस बैटक में थानब रभारी के साथ CSP-S के तोमर भी शामिल हुए अगामी तेवार को देखते हुए खादे विभाग ने अपने मुखबीर सक्रिय कर दिये हैं खादे विभाग ने खादे पधारतों में मिलावट करने वालों की धरपकड के लिए अभियान भी चला रखा है इस एकरम में खादे विभाग को मुखबीर से सूचना मिली कि इंदोर से राइपूर की ट्रेन में करीब 1000 किलो मावा गौालियर से इंदोर पहुचाया जा रहा है विभाग ने रेलवे स्टेशन पहुचकर ट्रेन से निकली मावा जब्त कर लिया जानकारी के मदाबिक इंदोर में जादा ता नकली मावा गौालियर से ही आता जाता है कल से लिए के गल करवे की संटेबस को वहाँ पर लगवार बाराशत लोग लिंकिक और पर्टी जिज़ की गई है और उसके सेंपल जो है पोपल पर जाज के लिए मावा बाद जो है सामको लगवाल 840 किलो मावा आने की सुचिए है कि इसको लेगे वह व्यक्ती जो है अट्राइज की साथ में निया है मावा भी हमने गोल्स ट्रेज में अठाय हुआ है विदान सभा चुनाव के मद्यरजर भाजपा के सूची जारी करते ही सियासत गर्मा गई है कॉंग्रेस को बड़ा जटका देते हुए उज्जैन से सांसज रहे दिगच नीता प्रेम चन गुड़ू और उनके पुत्र ने भाजपा की सदस्ता गरहन कर ली है इसके अलावा प्रदेश कारिकारी अध्यक्ष अजीद बोरासी ने भी कॉंग्रेस का साथ छोटे हुए भाजपा का दामन धाम दिया भाजपा में शामिल हुए अजीद बोरासी ने कहा कि जिस तरह से शिवराच और मोदी काम कर रहे हैं वह सरानिया हैं और यह काम मुझे भी पहले ही कर लेना था पिताची के साथ कॉंग्रेस में शामिल हुआ था लेकिन कॉंग्रेस सिर्फ राजा महराजाओं की पार्टी है कॉंग्रेस के नेत्वत ने यह एहसास दिला दिया कि वहां हमारी जगा सिर्फ दरी बिछाने की है चावनी पुलिस चौकी पर लगे भाजपा के पोस्टर और सुझाव पेटी को कॉंग्रेस की शिकायत के बाद हटा दिया गया कॉंग्रेस ने भाजपा पर आचार सहीता के उलंगन का आरोप लगाते हुए शिकायत की है चामनी पुलिस चौकी पर भाजपा के पोस्टर लगाने और मेरा सुझाव मेरा चुनाफ की पेटी रखने का मामला सामने आया है पोस्टर की सूचना मिलते ही कॉंग्रेसी चौकी पर जमा हो गए और इस बात की शिकायत की शिकायट के बाद पुलिस ने पेटी और कोस्टर जब्ट कर लिये हैं कॉंग्रिस के कारिकारी अध्यक्ष विनाय बालकीवाल ने भाजपा पर कोस्टर लगाने और सुझाफ पेटी रखने का आरोप लगाया साथी चुनाव आयोक से आचार सहिता के उलंगन की शिकायट पे की नेपा नगर में 28 नवंबर को होने वाली आगामी विदानसबा चुनाफ को लेकर प्रशसनिक तैयारियां पूर्ण हो चुकी है और नमांकन परचा लेने और दाखिल करने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है निर्डेशन पत्र जमा करने के अंतिम तारीक 9 नवंबर और प्रत्याशी के नाम बापसी के अंतिम तारीक 14 नवंबर है यहां विदान सबा चुनाफ के लिए SDM RS मंडलो इको रिटर्निंग आफिसर न्यूक्त किया गया है और चुनाफ आयोग के निर्देश अनुसा रिटर्निंग आफिसर कार्यालाई को CCTV कैमरे से लैस किया गया है जिसके तहर चुनाव आयोग की मंशा है कि नामांकन फॉर्म और अन्य प्रत्रिया को लेकर निश्पक्षता और पारदर्शिता बनी रहे और बीच में चार तारीक और रईवार होने से और साथ तारीक और देपावली की छुक्ती होने से यह सारजिनी का वगास के रूप में घुचित है तो इस तारीकों नामांकन पत्र नहीं एजाएंगे बट दो से नों तक रहेगा चार और साथ की छुक्ती देएंगे इसके बाद बारा तारीक कोई स्कुट नहीं होगी हम समिक्षा करेंगे अभी की खबरों में बस इतना ही लगातार खबरों के लिए बने रही है न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारे पिदेश झाल झाल